सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा फैसला सुनाते हुए आज ये बताया कि कृषि कानून अगले आदेश तक लागू नहीं हो सकते हैं। आपको बता दें कि पिछले 48 दिनों से किसान दिल्ली के अलग अलग बॉर्डर्स पर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। तमाम अलग अलग किसानों की इसी धरना प्रदर्शन में मौत भी हुई है। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने चार सदस्यीय कमेटी बनाने का भी ऐलान किया है। वो कौन कौन से लोग हैं जिस जो इस कमेटी का हिस्सा होंगे, सबसे पहले आपको वो बता देते हैं। जितेंद्र सिंह मान होंगे, डॉक्टर प्रमोद कुमार जोशी होंगे, अशोक गुलाटी होंगे और अनिल धनपत जो है वो इस कमेटी का हिस्सा होंगे। आपको बता दें कि ये जो चारों लोग हैं वो ये देखेंगे कि इस कानून में क्या कुछ है और इसे किस तरीके से लागू किया जा सकता है। आपको बता दें कि सरकार और किसानों के बीच में पिछले 48 दिनों से जो गतिरोध था उसे आज सुप्रीम कोर्ट ने कहीं ना कहीं उसे थामने की, उसे रोकने की कोशिश की है। लेकिन आपको ये जान लेना चाहिए कि वो तीन कौन कौन से वो कृषि कानून हैं जिस पर किसानों और सरकार के बीच में गतिरोध था।
श्रेया, सबसे पहले तो ये जान लेना ज़रूरी है कि ये केवल 48 दिन का मामला नहीं है। सितंबर में जब आ, सरकार ये कानून लेके आई थी तभी विरोध शुरू हो गया था। तब पंजाब और हरियाणा में था, लेकिन विरोध बढ़ते बढ़ते नवंबर लास्ट में वो दिल्ली तक आ गया। सरकार को घेरने के लिए किसान चल दिए थे और अब लगभग 50 दिन, जिसको अगर हम स्पेसिफाई करें तो 48 दिन से ये जो धरना प्रदर्शन लगातार चल रहा है। तीन कानून हैं, तीन कानूनों को बहुत सिंप्लीफाई अगर तरीके से समझें तो पहला है भंडारण से रिलेटेड कानून, मतलब कि जो फसल आप उगाते थे उसको एक लिमिटेड अमाउंट में आप रख सकते थे। अब उस जमाखोरी पर रोक लगा दी सरकार ने, मतलब जमाखोरी जैसा कोई कानून नहीं होगा, केवल युद्ध और आपदा में इस तरह की चीजें नहीं कर सकते। जो दूसरा मेन कानून था जिस पर सबसे ज्यादा हंगामा हुआ वो एपीएमसी मंडियों से रिलेटेड था कि एपीएमसी मंडियों के पैरेलल प्राइवेट मंडियां आ सकती हैं। सरकार ने साफ कह दिया कि एपीएमसी जो सरकारी मंडियां होती हैं जहां पर फसलें बेची जाती हैं उनका एकाधिकार खत्म होना चाहिए, वहां पर टैक्स भी लगता था, इसलिए सरकार ने कहा कि अब प्राइवेट मंडियां आ सकती हैं और ये चीज हो सकती है। इस पर सबसे ज्यादा हंगामा रहा है। तीसरा जो कानून था वो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से रिलेटेड है। आ, उसमें ये बताया गया कि फसल उगाते समय यानी कि बीज लगाते वक्त किसान और व्यापारी के बीच में डील हो सकती है कि फसल जब उग जाएगी, जब उसकी कटाई होगी तो कितना पैसा किसान को मिलेगा, इसके अलावा उसको कितनी सर्विसेज किसान को दी जाएंगी। ये तीनों कानून थे। सरकार लगातार कह रही थी कि ये हम किसानों की आय दुगनी करने के लिए लेके आए हैं, जो Modi सरकार का कहना है कि वो 2022 तक किसानों की आय दोगुनी करना चाहती है और ये कानून उसी गति में आगे बढ़ेंगे। लेकिन किसानों का लगातार कहना था कि ये जो कानून है ये एक तरह से प्राइवेटाइजेशन की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। आज आप एपीएमसी मंडियों के पैरेलल कुछ लेके आ रहे हैं, इसके बाद आप एमएसपी को ख़त्म कर देंगे। आप देखेंगे कि इन तीनों कानून के बाद जो चीज़ें निकली थी, पूरे आंदोलन में जो चीज़ें सामने आई थी, वो एपीएमसी मंडियां, एमएसपी एमएसपी वो होता है जो 22-23 फसलों पर, सीजनल फसलों पर सरकार पैसा देती है, एक डिसाइडेड रकम देती है किसानों को, और उस पर सर, आ, किसानों का लगातार कहना था कि ये एमएसपी
इस पर एक अलग कानून भी बनाना चाहिए, एमएसपी का एक नया कानून के तौर पर आना चाहिए। आपको बता दें कि सबसे महत्वपूर्ण बात ये भी है इस वक्त कि जो तमाम किसान इस वक्त धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, पिछले 48 दिनों से बैठे हुए हैं, क्या वो इस आदेश के बाद, क्या जो कानूनों पर रोक लगाई है अगले आदेश तक, क्या उसके बाद वो उठेंगे, अपना जो प्रदर्शन है उसे वापस लेंगे?
इस इसमें अलग अलग राय हैं, इसमें अलग अलग राय हैं। जो Rakesh Tikait हैं, किसानों के बड़े नेता हैं, उन्होंने कहा है कि इस फैसले पर अभी विचार किया जाएगा, लेकिन जो 26 जनवरी को वो Tractor March करने की बात कर रहे हैं, मतलब किसान सारे संगठन, वो कह रहे हैं वो एज इट इज होगा। इसमें एक बात जान लेना यहाँ जरूरी है कि अब मंडे को इस Tractor March को लेकर जो बात है इस पर भी सुनवाई है सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ये डिसाइड करेगा कि ये जो चीज़ 26 जनवरी को होगी, अगर ऐसा होगा तो ये सही है कि गलत है, उस पर भी सुनवाई होनी है। लेकिन किसान संगठन, किसान लगातार अड़े हैं कि वो 26 मार्च को, 26 जनवरी को ऐसी चीज़ें करेंगे, वो मार्च करेंगे। Rakesh Tikait ने ये कहा है कि अभी इस फैसले पर विचार किया जाएगा।
किया जाएगा, बिल्कुल
इसके अलावा जो कमेटी बनाई गई है उसमें भी आप ये अगर आप पाएंगे तो अशोक गुलाटी अर्थशास्त्री हैं, ठीक है, जितेंद्र मान सिंह हैं, वो भारतीय किसान यूनियन के नेता हैं, प्रमोद कुमार जोशी हैं, अनिल धनवत हैं जो महाराष्ट्र से आते हैं और किसानों से रिलेटेड इश्यूज को हमेशा एड्रेस करते रहे हैं।
बिल्कुल एड्रेस करते
तो ये जो कमेटी है, सरकार, सुप्रीम कोर्ट ने साफ कहा है कि हम जो कमेटी बना रहे हैं, हम ग्राउंड रिपोर्ट जानना चाहते हैं कि एक्चुअली में हो क्या रहा है। किसान जो कह रहे हैं वो बात सही है, या सरकार जो बार-बार ये बात कह रही है कि हम संशोधन से समाधान का रास्ता चाहते हैं। आपने देखा होगा कि करीब 9-10 दौर की बातचीत चली गई है, लेकिन बेनतीजा रही है। हर बार ये होता है कि किसान जाते हैं और लंच करके बस वापस आ जाते हैं, लेकिन कोई रास्ता निकल के नहीं आता है।
बिल्कुल।
तो इसको लेकर भी सुप्रीम कोर्ट ने साफ कहा। इसमें एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब ये सुनवाई चल रही थी तो कल ये डेढ़ घंटे सुनवाई चली है, आज भी लंबी सुनवाई चली है। तो इसमें अटॉर्नी जनरल ने ये कहा कि आप ये CJI से कहा, यानी कि chief justice of India से कहा कि अगर आप इस पर स्टे लगाने की बात कर रहे हैं तो एक तरह से कानूनों को रोकने जैसा है।
Chief justice of India.
तो CJI एएस Bobde ने कहा है कि हमें सब पता है, हम सोच समझकर सूझबूझ के साथ ये फैसला दे रहे हैं और ये बहुत ज़रूरी है जो हम कर रहे हैं।